नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि E nomination को लेकर एक चेंज हुआ है, जिसमें अब नॉमिनी की बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करने का जो ऑप्शन है उसे हटा दिया है। लेकिन यह जानने वाली बात यह है कि अब नॉमिनेशन जब हम ऐड करेंगे हमारे पीएफ अकाउंट में तो हमें नॉमिनी के बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करना है या नहीं। तो जानेंगे आज की इस वीडियो में कि नॉमिनी ऐड करते समय हमें बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करना है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ईपीएफ से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। जब हमारे पीएफ अकाउंट में ई नॉमिनेशन ऐड करते हैं तो जिसे हम अपना नॉमिनी बनाना चाहते हैं उस नॉमिनी की कोई डिटेल हमें एंटर करना होती है, जैसे कि नॉमिनी का आधार नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस और बैंक डिटेल। लेकिन यहाँ पर बैंक डिटेल ऐड करने का जो ऑप्शन है उसे अब हटा दिया गया है, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप जानते हैं कि ई नॉमिनेशन ऐड करते समय हमें नॉमिनी का बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करना है या नहीं। अगर बैंक अकाउंट डिटेल ऐड नहीं करना है तो क्यों नहीं करना है, और अगर बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करना है तो बैंक डिटेल ऐड करने का ऑप्शन कहाँ है। तो इस सवाल का जवाब खुद EPFO ने दिया है। थोड़े ही समय पहले EPFO ने हेल्प फाइल नाम के एक सर्कुलर को जारी किया था, जिसमें यह बताया गया था कि ई नॉमिनेशन कैसे फाइल किया जाता है। इसी सर्कुलर में EPFO ने इस सवाल का जवाब भी दिया है। जैसा कि आप अभी यहाँ देख सकते हैं, ई नॉमिनेशन ऐड करने के लिए हमें मैनेज पर क्लिक करना है, उसके बाद ई नॉमिनेशन पर क्लिक करना है, उसके बाद हैविंग फैमिली के सामने आपको यस पर क्लिक करना है। यहाँ आप साइड में देख सकते हैं लिखा हुआ है हेल्प फाइल, इस पर आपको क्लिक करना है। ये एक पीडीएफ फाइल है, कुछ इस तरह से ये ओपन हो जाएगी। इसमें ई नॉमिनेशन कैसे किया जाता है इसकी पूरी प्रोसेस बताई गई है। इसे हमें स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ एक पॉइंट है स्टेप वाइज प्रोसेस, इस पॉइंट के थर्ड टॉपिक को हमें पढ़ना है। यहाँ लिखा है bank account is not mandatory. तो अब नॉमिनी की बैंक डिटेल ऐड करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, ये खुद EPFO ने बताया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो में आपको ये सवाल क्लियर हो चुका होगा कि अब नॉमिनेशन ऐड करते समय हमें नॉमिनी की बैंक डिटेल एंटर करने की जरूरत नहीं है। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ईपीएफ से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।